हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि नेक्स्ट डे NIFTY के MOVE को आप कैसे पता कर सकते हैं बेस्ड ऑन प्राइस एक्शन, यानी NIFTY के नेक्स्ट डे चाल को आप कैसे पहले फाइंड कर सकते हैं यूजिंग प्राइस एक्शन, ये मैं आपको इस वीडियो में डिटेल से बताने जा रहा हूं। लेकिन एक चीज़ मैं यहाँ पे आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ कि NIFTY आपका नेक्स्ट डे कैसा MOVE दिखाएगा ये लिटरली पता कर पाना इम्पॉसिबल है, कोई नहीं बता सकता है कि NIFTY का नेक्स्ट डे MOVE क्या होगा। लेकिन उसने कल क्या SPORT या RESISTANCE लेवल बनाया, कल क्या उसने हाई लो बनाया, वीकली बेसिस पे क्या लेवल है, डेली बेसिस पे क्या लेवल है, आवरली बेसिस पे क्या लेवल है, इन सबको अगर आप एक साथ कंबाइन करोगे तो थोड़ा बहुत नेक्स्ट डे का पिक्चर क्लियर हो जाता है। यहाँ पे हमें पता चल जाता है कि अगर NIFTY कोई लेवल को रिस्पेक्ट करेगा तो फिर वहाँ से रिवर्सल देके कहाँ तक जा सकता है, अगर किसी पार्टिकुलर लेवल को ब्रेक करेगा तो उसके बाद हमें गिरावट या फिर अपसाइड MOVE कहाँ तक दिखा सकता, उसके बारे में थोड़ा बहुत पिक्चर क्लियर हो जाता है और उसी के बेसिस पे हम MOVE आसानी से निकाल सकते हैं और उस MOVE से हम काफ़ी हद तक प्रॉफिट भी बना सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हम नेक्स्ट डे NIFTY के MOVE को कैसे पता कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं ये जो चार्ट है आपका NIFTY का 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है। तो जनरली हम लोग जो इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं उसमें हम लोग 5 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट लेते हैं या फिर 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट लेते हैं। तो यहाँ पे आप 5 मिनट या फिर 15 मिनट उसमें से जो भी आपको सही लगता है वो टाइम फ्रेम आप ले सकते हैं। यहाँ पे हमने थोड़ा 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट लिया जहाँ पे हमें थोड़े से कैंडल में ज़्यादा मैच्योरिटी देखने को मिलता है इन कंपेरिजन टू 5 मिनट। वैसे आप यूज़ करने को कोई भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम सिक्सटीन्थ ऑफ अगस्त से स्टार्ट करें और टिल आज के डेट यानी ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ अगस्त तक हम देखेंगे कि मार्केट ने कैसा MOVE दिखाया है और नेक्स्ट डे MOVE को हम कैसे काफ़ी हद तक एक दिन पहले उसको प्रिडिक्ट करके उसके बेसिस पे ट्रेड कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम क्या करेंगे, हमें सेवनटीन्थ ऑफ अगस्त को क्या ट्रेड लेना है, इस दिन हमें क्या ट्रेड लेना है उससे हम एक दिन पहले पता करेंगे। तो इस दिन हमने क्या किया, सिक्सटीन्थ ऑफ अगस्त को ये आपका हाई बना है, इस हाई को हमने मार्क कर लिया और साथ ही साथ ये आपका लो बना है, इसको भी यहाँ पे हमने मार्क कर लिया। अब सेवनटीन्थ ऑफ अगस्त को क्या हुआ, प्राइस आपका ऊपर ओपन हुआ है, आपका जो ओपन हुआ प्राइस इस लेवल पे ओपन हुआ है, यानी काफ़ी हद तक जो ओपन हुआ है वो आपका गैप अप ओपन हुआ है। उसके बाद क्या हुआ, प्राइस नीचे आया है और ये जो हाई था इसको क्या बना दिया, इसको यहाँ पे SPORT बना दिया।
प्राइस आपका यहाँ पे ओपन हुआ, उसके बाद आपका नीचे आया और ये जो हाई था सिक्सटीन ऑफ अगस्त का, उसको यहाँ पे SPORT बना दिया है। That means to ये जो हाई है ये हमारा SPORT के रूप में काम कर रहा है। और उसके बाद यहाँ से प्राइस आपका ऊपर जाना स्टार्ट किया और क्लोजिंग इसके ऊपर दिया। तो जैसे ही पहला कैंडल हमें क्लोजिंग देगा इस पर्टिकुलर लेवल पे, यहीं पे हम क्या करेंगे, यही मेरा बन जाएगा एंट्री पॉइंट और यहाँ पे हम एंट्री लेंगे बाई साइड की तरफ। ये जो लोएस्ट पॉइंट है, ये जो हाई हाई है सिक्सटीन ऑफ अगस्त का, वो मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। तो यहाँ पे हमें ट्रेड सेटअप क्या लेना है, ये जो पॉइंट है क्लियर करके बता देता हूँ, ये मेरा हो जाएगा एंट्री पॉइंट जो कि होगा बाई साइड की तरफ। ये जो पॉइंट है जो हाई है सिक्सटीन ऑफ अगस्त का, ये मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। टारगेट प्राइस के लिए आप यहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस इस्तेमाल कर सकते हैं, या नहीं तो कोई क्रूशियल लेवल जैसे आपका 17,900, 950 इस तरह का टारगेट प्राइस आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। और देखिए ये आपका 17,950 के लेवल को भी इसने हिट कर दिया है। तो यहाँ पे अपना प्रॉफिट बुक करके निकल जाएंगे। तो हमने सिक्सटीन ऑफ अगस्त का जो हाई बनाया था उसके बेसिस पे यहाँ पे हमने डिसीजन ले लिया कि सेवनटीन ऑफ अगस्त को हमें क्या ट्रेड करना है। इसका जो हाई बना था वो यहाँ पे हमें ट्रेडिंग डिसीजंस लेने में हेल्प किया। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम एटीन्थ ऑफ अगस्त के मूव को प्रिडिक्ट करेंगे based on price action seventeen of August को जैसा दिखाया उसके बेसिस पे। तो सेवनटीन ऑफ अगस्त को आपका लगभग ये हाई बना है और ये लो बना है, इसी को हम आगे भी एक्सटेंड कर देंगे। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे क्या हुआ, प्राइस आपका स्लाइटली नीचे ओपन हुआ है, यानी यहाँ पे हमें गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिला है। उसके बाद प्राइस ऊपर गया और इसका जो हाई है इसको टच किया, लेकिन इसको ब्रेक नहीं कर पाया है। That means to इसका जो हाई है यहाँ पे ये क्या काम किया, ये आपका RESISTANCE के रूप में काम किया है। अब उसके बाद जैसे ही प्राइस आपका नीचे आने लग गया, ये जो लेवल है ये हमारा क्या बन जाएगा, यहाँ पे ये हमारा एंट्री पॉइंट बन जाएगा सेल साइड की तरफ। यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे और एंट्री जो लेवल होगा वो लगभग है मेरा 17,950, यानी आपका एक क्रूशियल लेवल 17,950 भी ब्रेक हो रहा है। यानी हमारा एक जो क्रूशियल RESISTANCE लेवल है, लेवल्स भी आप देख सकते हैं काफी हद तक 18,000 है। इसके बाद उससे पहले ही यहाँ पे हमें क्या दिख रहा है, सेलर्स हावी होते हुए दिख रहे हैं, प्राइस नीचे जा रहा है। तो यहाँ पे आप आसानी से सेल साइड की तरफ जा सकते हैं इस टारगेट प्राइस के लिए, जो कि इसको आसानी से हिट कर दिया। तो सेवनटीन ऑफ अगस्त को जो हाई बनाया था उसके बेसिस पे हमने आसानी से ट्रेड ले लिया एटीन ऑफ अगस्त को। तो अभी हम जो दो दिन ट्रेड लिए सिर्फ हाई के बेसिस पे ही हम यहाँ पे ट्रेड लिए। अब हम यहाँ क्या कर रहे हैं, एटीन ऑफ अगस्त का जो हाई बना है इसको हमने मार्क कर लिया और इसका जो लो बना है इसको भी यहाँ पे हमने मार्क कर लिया। अब देखिए नाइनटीन ऑफ अगस्त को क्या हुआ, प्राइस आपका ओपन हुआ है यहाँ पे, यानी जो हमारा हाई था उससे ऊपर ओपन हुआ है, लेकिन क्या किया है वहां पे प्राइस आपका टिका नहीं है, वहां से प्राइस आपका नीचे गिरना स्टार्ट कर दिया है। अब यहाँ पे जो कैंडल का आपका बंडल बन गया, कैंडल का गुच्छा बन गया और ये हमें कोई भी क्लियर पिक्चर नहीं दे रहा है। तो यहाँ पे आप दो काम कर सकते हैं, एक कोई सा भी पैटर्न बन रहा है वो आइडेंटिफाई कर लीजिए, नहीं तो आप कैंडल ब्लेंडिंग टेक्निक का भी यहाँ पे आप इस्तेमाल कर सकते हैं, दोनों जगह से क्लियर पिक्चर मिल जाएगा। तो यहाँ पे अगर आप सारे कैंडल के लो को ज्वाइन करोगे तो ऐसा लाइन बनेगा और हाई को ज्वाइन करोगे तो इस तरह का लाइन बनेगा, यानी ये हमारा काफ़ी हद तक एक ट्रेंड लाइन दे दिया है। जैसे प्राइस इसको ब्रेक करके नीचे जाएगा हम यहाँ पे क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। और यहाँ पे अगर आप कैंडल ब्लेंडिंग टेक्निक भी इस्तेमाल करो तो वहाँ पे भी जो कैंडल फॉर्मेशन होगा काफ़ी हद तक इस तरह का आपका कैंडल का फॉर्मेशन देखने को मिलेगा, जो कि हमें सेल साइड की तरफ जाने का हिंट दे रहा है। तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे वापस से 17,950 के लेवल के करीब, और वापस से हमारा फर्स्ट टारगेट प्राइस ये होगा। सेकेंड टारगेट प्राइस की अगर हम बात कर ले तो ये मेरा सेकेंड टारगेट प्राइस हो जाएगा। ये दोनों टारगेट प्राइस आपका उसी दिन नाइनटीन ऑफ अगस्त को ही हिट किया, यानी यहाँ पे हमें अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा। हम यहाँ पे प्रॉफिट कैलकुलेट नहीं कर रहे कि आपको कितना पॉइंट का प्रॉफिट मिला, आप सिर्फ मूव को प्रिडिक्ट कर सकते हैं। मूव को अगर आप प्रिडिक्ट कर लिया तो फिर प्रॉफिट आपको मिलेगा ही मिलेगा। कभी आपको यहाँ पे 100 पॉइंट का प्रॉफिट मिलेगा, कभी आपको 50 पॉइंट का मिलेगा, कभी आपको 20 पॉइंट का भी प्रॉफिट मिलेगा। तो अलग-अलग टाइप का प्रॉफिट मिल सकता है, लेकिन ये सब आपको बड़े नुकसान से बचा सकता है, बिग लॉस से आपको बचा सकता है। और साथ ही साथ जब आपको लॉस होगा तो काफ़ी छोटा सा लॉस होगा, क्योंकि यहाँ पे हम स्ट्रिक्ट एसएल का इस्तेमाल भी कर रहे हैं हर एक जगह। जैसे यहाँ पे अगर हम सेल साइड की तरफ जाते हैं, ये पॉइंट मेरा जो हाईएस्ट पॉइंट है एसएल के रूप में काम करेगा। यहाँ पे भी बात करें तो ये पॉइंट मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। तो हर एक जगह आप छोटा-छोटा एसएल के साथ बिग टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं। और एक और चीज़ ध्यान रखना है कि हमेशा आपको रिस्क रिवॉर्ड जो है वो कैलकुलेट कर लेना है। लास्टली अगर ये हमारे फेवर में है तो ट्रेड लेंगे, अदरवाइज हम ट्रेड नहीं लेंगे। इसके बाद हम और आगे बढ़ते हैं और हम क्या करते हैं, नाइनटीन्थ ऑफ अगस्त को जो मूव दिखाया ये आपका हाईएस्ट पॉइंट हो गया और ये आपका लोएस्ट पॉइंट हो गया। अब इसके बेसिस पे यहाँ पे हम अपना ट्रेड सेटअप तैयार करते हैं। तो उसके बाद नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन था आपका ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अगस्त को। इस दिन क्या हुआ, मार्केट आपका गैप डाउन ओपन हुआ है। अब जो हमारा हाई लो था सारे को ब्रेक कर दिया, यानी प्रीवियस कोई भी लेवल हमारे रेंज में नहीं बचा है। अब यहाँ पे एक और चीज हुआ है, यहाँ पे अगर आप कैंडल पे गौर करेंगे तो ये बनाया आपका ओपन इक्वल टू हाई, और इसके बारे में हम पिछले कई वीडियो में जिक्र कर चुके हैं कि जब भी आपका ओपन इक्वल टू हाई का फॉर्मेशन होता है आप क्या करेंगे, हाईएस्ट पॉइंट से थोड़ा सा ऊपर आप एसएल रख देंगे, या यहाँ पे गैप अप है तो यहाँ पे आप क्या करोगे, स्टॉप लॉस रख दोगे सेफ्टी पर्पस के लिए। थोड़ा बहुत आपको मॉडिफिकेशन करना पड़ेगा और ये सारा कुछ थोड़ा थोड़ा आपको एक्सपीरियंस से आएगा। जितना टाइम आप मार्केट को दोगे उतना मार्केट आपको नया नया चीज़ खोज के देगा और नया चीज़ खोजने में आसानी होगा। उसके बाद पहला कैंडल आपका क्लोजिंग दिया इस लेवल करीब भी यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जा सकते हैं। यहाँ पे हम एसएल रख के, नहीं तो अगर आप पहले सेल साइड की तरफ जाते हैं इस लेवल या इस लेवल पे तो ये आपका एसएल हो जाएगा। तो एसएल भी आप अपने हिसाब से मॉडिफिकेशन कर सकते हो।
उसके बाद आप और ज़्यादा क्रूशियल प्राइस के लिए जा सकते हैं, यानी यहाँ से आप सत्रह पाँच सौ के लेवल के लिए आसानी से जा सकते हैं और सत्रह पाँच सौ के लेवल को इसने आसानी से हिट भी कर दिया उसी दिन, जो कि आपको अच्छा खासा प्रॉफिट दे देगा। तो यहाँ पे हमने ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अगस्त को जो ट्रेड लिया, कोई भी प्रीवियस लेवल के बेसिस पे ट्रेड नहीं लिया। यहाँ पे हमें एक चीज़ देखिए, ओपन इक्वल टू हाई, जिसके बारे में लगभग सभी लोगों को इन्फॉर्मेशन रहता है, जो भी लोग थोड़ा बहुत भी टेक्निकल जानते हैं ये चीज़ जानते हैं, लेकिन इसका इंप्लीमेंटेशन जरूरी है। इंप्लीमेंट करोगे तभी कुछ प्रॉफिट होगा, अदरवाइज नॉलेज रहने से मार्केट आपको रिवॉर्ड नहीं देने वाला है। उसके बाद यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, इसके हाई लो दोनों को हम मार्क कर लेंगे और ये जो गैप बना है इस गैप को भी मार्क कर लेंगे, क्योंकि ये जो गैप बनता है ये आपका कभी RESISTANCE और कभी SUPPORT के रूप में काम करता है। मार्केट में कोई भी चीज़ का जो फॉर्मेशन होता है, चाहे कोई भी क्रूशियल SUPPORT लेवल बने या RESISTANCE लेवल बने, वो कभी खत्म नहीं होता, बस वो अपना फॉर्म चेंज करता है, कभी SUPPORT कभी RESISTANCE, हमेशा काम करता है। इसलिए जो भी लेवल बनता है उसको इधर आप नोट कर लीजिए या फिर चार्ट में इस तरीके से ड्रॉ कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे प्राइस आपका स्लाइटली गैप डाउन ही ओपन हुआ है और उसके बाद अपसाइड मूव दिखाया है। उसके बाद क्या किया, यहाँ पे जो इसका लो बना था इसके लो को ब्रेक करके ऊपर निकला है। तो जो यहाँ पे थोड़े बहुत रिस्की ट्रेडर हैं, रिस्क लेने को तैयार है, क्योंकि सेंटिमेंट निगेटिव है और यहाँ पे आप अगेंस्ट द सेंटिमेंट जा रहे हैं, इसलिए यहाँ पे रिस्क बढ़ जाता है। इसलिए यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि जो रिस्की ट्रेडर है वो यहाँ पे क्या कर सकते हैं, बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। पहला टारगेट प्राइस ये रख सकते हैं, दूसरा टारगेट प्राइस ऊपर रख सकते हैं। काफ़ी हद तक पहले टारगेट प्राइस को हिट कर दिया है, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का भी इस्तेमाल करेंगे तो अच्छा खासा प्रॉफिट मिल जाएगा। और जो क्रूशियल लेवल था सत्रह पाँच सौ पचास, यहाँ पे भी प्रॉफिट बुक करते तो आसानी से मिल जाता। तो यहाँ पे भी प्रॉफिट बनाया जा सकता था, लेकिन काफ़ी ज़्यादा रिस्क हो जाता। और यहाँ पे जो एसएल आपको रखना है, इसका जो भी लोएस्ट पॉइंट है वो एसएल के रूप में काम करेगा। तो आपको देखना है रिस्क रिवॉर्ड आपके फेवर में, तो यहाँ पे आप ट्रेड ले सकते हैं, अदरवाइज छोड़ सकते हैं। और यहाँ पे अगर आप ट्रेड लेंगे तो रिस्क रिवॉर्ड आपके फेवर में आएगा ही नहीं, टारगेट काफ़ी छोटा होगा, स्टॉप लॉस बिग होगा, उस लिहाज से भी यहाँ पे ट्रेडिंग नहीं बनता। इसलिए मैंने सबसे पहला रिस्की ट्रेडर का जिक्र किया था। ये भी आपको फाइंड करना होगा कि कहाँ पे रिस्क ज़्यादा है, कहाँ पे कम है, और आप किस टाइप के ट्रेडर हैं, अपने आप को भी जानना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद प्राइस आपका ऐसे ही इसी रेंज के बीच में मूव किया और लास्ट में जाके ये हाईएस्ट और लोएस्ट पॉइंट को ब्रेक किया है, यानी लोएस्ट पॉइंट तो ब्रेक नहीं हुआ, हाईएस्ट पॉइंट ब्रेक करके ऊपर क्लोजिंग दिया है और ये आपका हाई बन गया है। तो लास्ट 15 मिनट में हम कोई ट्रेड वैसे भी नहीं लेते हैं, छोड़ देते हैं, फर्स्ट 15 मिनट और लास्ट 15 मिनट। अब ट्वेंटी थर्ड ऑफ अगस्त का जो डेटा है हाई ये है, लो बहुत नीचे। अब इसके बेसिस पे हमें अपना ट्रेडिंग सेटअप तैयार करना है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अगस्त को। अब इस दिन क्या हुआ, इस दिन भी प्राइस आपका एक रेंज में ही मूव करते रह गया है, ना ही ये हाई को ब्रेक किया है और ना ही ये काफ़ी हद तक लो को ब्रेक कर पाया है। तो प्राइस काफ़ी टाइट रेंज में मूव करने लग गया। तो यहाँ पे हमने हाई को मार्क कर दिया। अब ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अगस्त को मार्केट कहाँ पे ओपन हुआ? मार्केट अगर आप देखें तो स्लाइटली आपका गैप डाउन ही ओपन हुआ है, उसके बाद नीचे आया, ये आपका एक लो बना है, ठीक है। इसके बेसिस पे हम कुछ भी ट्रेड नहीं ले सकते। उसके बाद प्राइस आपका ऊपर गया है और ट्वेंटी थर्ड का जो हाई था उस हाई के करीब गया है और उसको ब्रेक नहीं कर पाया, वहां से नीचे आना स्टार्ट कर दिया। अब जैसे वहां से नीचे आना स्टार्ट किया, यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, सेल साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं based on previous day high. तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे और उसके बाद हमारा टारगेट प्राइस क्या होगा, ये हमारा टारगेट प्राइस होगा, यानी तो हम ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पे जो हम सेल साइड की तरफ जा रहे हैं, लगभग हम जा रहे हैं 17,630 के करीब। पहला टारगेट होगा आपका 17,600, उसके बाद होगा 17,550 और 17,500। इस तरीके से आप जो लेवल्स है क्रूशियल लेवल उसको भी आप टारगेट और स्टॉप लॉस के रूप में काउंट कर सकते हैं। तो देखिए लगभग इसने फर्स्ट दो टारगेट प्राइस को हिट कर दिया और यहाँ पे अगर हम स्टॉप लॉस की बात करें तो स्टॉप लॉस काफ़ी छोटा सा आपको यहाँ पे रखना पड़ेगा 17,650 के करीब। तो यहाँ पे भी आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिल गया। उसके बाद आपको यहाँ पे एक लो बना दिया। अब यहाँ पे क्या करेंगे, जो लोग यहाँ पे प्रॉफिट बुक नहीं किए, फिर प्राइस आपका ऊपर गया और जहाँ पे आपने सेलिंग किया उसी के करीब आ गया। तो जो लोग यहाँ पे प्रॉफिट बुक नहीं किए होंगे वो यहाँ पे आइदर थोड़े बहुत लॉस में होंगे या फिर कॉस्ट टू कॉस्ट होंगे। तो सही टाइम पे प्रॉफिट बुकिंग भी जरूरी है और ज़्यादा देर तक हमें होल्ड भी नहीं करना है। उसके बाद क्या हुआ, एक ये लो बना, दूसरा ये लो बना। दैट मीन्स तो यहाँ पे हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन किया है। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों लो को ज्वाइन करते हुए एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर देंगे, जो कि हमें आगे आने वाले टाइम में हो सकता है काम आ जाए, नहीं काम आएगा तो मेरा कुछ यहाँ पे जाता नहीं है, कुछ दे के रिपीट, कुछ दे के ही जाएगा, कुछ लेके जाने वाला है नहीं। अब यहाँ पे देखिए एक हाई यहाँ बना है ट्वेंटी थर्ड ऑफ अगस्त को, दूसरा हाई यहाँ पे ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अगस्त को, तीसरा हाई भी ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अगस्त को क्लोजिंग के टाइम बना है। तो इन तीनों हाई को भी ज्वाइन करते हुए एक ट्रेंड लाइन हमने ड्रॉ कर दिया है। अब देखते हैं इसके बेसिस पे कोई मूव हमें मिल रहा है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त को या फिर नहीं मिल रहा है। अब ट्वेंटी फिफ्थ अगस्त को क्या हुआ, मार्केट आपका गैप अप ही ओपन हुआ है। अब देखिए प्रीवियस गैप को हमने कहाँ मार्क कर दिया था, ये जो बना था वो ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अगस्त को ये गैप बना था, उस गैप को हमने मार्क कर दिया। अब ये हमारे काम में कब आया, ये हमारे काम में आया आपका ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त को। इसलिए मैं बोलता हूँ कि प्रीवियस जो भी लेवल आता है उसको आप मार्क कर लीजिए, वो कभी भी काम आ सकता है। तो ये जो लेवल है ये आपका RESISTANCE के रूप में काम कर रहा है। अब यहाँ पे प्राइस आपका नीचे गिरना स्टार्ट किया, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे और ये जो हाई है इससे थोड़ा सा ऊपर हम एसएल के रूप में रख देंगे, ये हमारा स्टॉप लॉस बन जाएगा। अब प्राइस ऊपर गया लेकिन यहाँ पे हमारा एसएल हिट नहीं हुआ, इनफैक्ट इसके हाई को भी हिट नहीं किया है। अगर हम इसको हाई को भी एज ए स्टॉप लॉस रखें तो भी यहाँ पे हमारा एसएल हिट नहीं होगा, स्लाइटली से बच जाएगा। उसके बाद प्राइस आपका नीचे गिरा और फर्स्ट टारगेट प्राइस हम इसको रखेंगे और सेकेंड टारगेट प्राइस इसको रखेंगे, दोनों को इसने हिट किया, यानी ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त को हम प्रॉफिट बना लिए बेस्ड ऑन मूव जो NIFTY दिखाया ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अगस्त को। ये चीज क्लियर हो गया। अब हम क्या किए हैं, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त को ये लो बनाया और उससे पहले एक और लो बनाया, यानी यहाँ पे हमारा एक और ट्रेंड लाइन ड्रॉ हो सकता है और हमने इस ट्रेंड लाइन को भी ड्रॉ कर दिया। अब थोड़ा सा ट्रेंड लाइन यहाँ पे ज़्यादा हो गया है, कोई दिक्कत नहीं, सबको आराम से समझना है। सबसे नीचे ये ट्रेंड लाइन है, सबसे SPORT के रूप में काम करेगा, सबसे लोअर SPORT लेवल। उससे पहले ये भी ट्रेंड लाइन है, ये भी हमारा SPORT या फिर RESISTANCE कुछ भी के रूप में काम कर सकता है। उसके बाद ये भी हमारा SPORT या RESISTANCE कोई भी रूप में काम कर सकता है। फिर ऊपर ये हमारा तो RESISTANCE लेवल बना ही हुआ है। उसके बाद ट्वेंटी सिक्स अगस्त को क्या मूव दिखाया, प्राइस आपका ऊपर गैप अप ओपन हुआ है, उसके बाद आपका ये हाई बना दिया, फिर प्राइस आपका यहाँ पे नीचे साइड की तरफ गिरा है और ये जो लाइन है इसको ब्रेक करके नीचे आया है। तो जो लोग चाहते हैं यहाँ पे सेल साइड की तरफ पोजीशंस ले सकते हैं, लेकिन एसएल आपको यहाँ पे रखना पड़ेगा और जो टारगेट प्राइस होगा इस ट्रेंड लाइन के बेसिस पे यहीं पे हमारा टारगेट प्राइस होगा। तो टारगेट प्राइस छोटा सा और एसएल बिग क्या था, रिस्क रिवॉर्ड मेरे फेवर में नहीं है, यहाँ पे आपको ट्रेडिंग अवॉइड करना होगा, ट्रेडिंग नहीं लेना होगा। ट्रेडिंग लोगे तो यहाँ पे आप फंस सकते हो, लॉस हो सकता है। उसके बाद आपका ऐसा ही पूरे दिन लेजी सा मूव दिखाया, कोई भी हमें ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन नहीं दिखाया, कोई भी लेवल को ब्रेक नहीं किया जिसके बेसिस पे हम ट्रेड ले सकते हैं। लास्ट टाइम में देख सकते हैं ना ही ग्रीन कैंडल में स्ट्रेंथ है ना ही रेड कैंडल में स्ट्रेंथ है, और क्लोजिंग से जस्ट आधे घंटे या पंद्रह मिनट पहले थोड़ा बहुत डाउनफॉल मूव दिखाया, तो वहां पे हम ट्रेडिंग जनरली अवॉइड ही करेंगे। तो क्या था ट्वेंटी सिक्स ऑफ अगस्त को, यानी आज जो क्लोजिंग दिया फ्राइडे को, इस दिन हमें कोई ट्रेडिंग नहीं करना था, यानी ये आपका नो ट्रेडिंग डे था। तो इस तरह से कभी-कभी आपको नो ट्रेडिंग डे भी मिलेगा जिस दिन कोई भी हमें हिंट या संकेत या फिर किसी भी बेसिस पे यहाँ पे हम ट्रेड नहीं कर सकते, ना ही ओपन हाई बना ना ही ओपन लो, कुछ भी ऐसा नहीं मिला जिसके बेसिस पे हम ट्रेड ले सकते हैं। कभी हमें जबरदस्ती ट्रेड नहीं लेना, ट्रेड सेटअप बनता है तो ट्रेड लेंगे, अदरवाइज हम ट्रेड नहीं लेंगे। लेकिन यहाँ पे हमारे लिए ट्रेड सेटअप एक मिल गया नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन जो भी आपका ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त को। देखिए मार्केट आपका एक टाइट रेंज बना दिया है, ये बन गया।
अब अगर इसको ब्रेक करके ऊपर निकला तो यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ जाएंगे और इसको ब्रेक करके नीचे गया तो हम सेल साइड की तरफ जाएंगे। लेकिन ध्यान रखना है कि अगर ये ज़्यादा गैप अप दे दिया, इस लेवल करीब ओपन हो गया या फिर इससे ऊपर ओपन हो गया, तो फिर थोड़ा सा हमें देखना पड़ेगा, तो फिर ये जो लेवल है इसके बेसिस पर हमें ट्रेड सेटअप लेना पड़ेगा। लेकिन अगर इसके नीचे गैप डाउन दे दिया या फिर इसके करीब गैप अप ले लिया तो थोड़ा बहुत हमें सोचना पड़ेगा, फिर हमें सोच समझ के ट्रेड लेना पड़ेगा। लेकिन अगर इसके अंदर ओपन होता है कहीं भी, आप इस हाई इस हाई को ज्वाइन करते हुए ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दो और इस लो और इस लो को ज्वाइन करते हुए ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दो। फिर इसके अंदर अगर ओपन होता है, ऊपर गया तो बाय या नीचे गया तो सेल। इस तरीके से हम ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त के ट्रेड सेटअप के लिए पहले से तैयार हैं। सो उम्मीद करते हैं कि प्राइस एक्शन के बेसिस पे आप कैसे अपना ट्रेड सेटअप ले सकते हो, थोड़ा बहुत आपको आइडिया जरूर मिल गया होगा। इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट या फिर कंफ्यूजन है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहां पे आपको प्रॉपर आंसर किया जाएगा। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।